Good morning friends, my name is Raj and you are watching your favourite channel Raj Technical Analysis. आज का डेट है 29 सितंबर 2022। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू करेंगे, जिनमें से तीन शेयर्स जो है ऑलमोस्ट 52 वीक लोज पे हैं, nalco, iex और indoco remedies. And then we will talk about Info Edge, जहां पे मैं आपको रेगुलरली बोला है कि प्रॉफिट बुकिंग क्यों ज़रूरी है। अगर आप info edge के वीडियोस मेरे रेगुलरली देख रहे हैं तो भी आप डेफिनेटली इस पर भी प्रॉफिट कमाया रहेगा। iex पे बात करेंगे, जहाँ पे सारे लोग आप लोगों को बाइंग का रिकमेंडेशन दिए थे, वहां पे मैंने उसको रेजिस्टेंस जोन पे रखा हुआ था। इसके लिए आपको हमेशा बोलता हूँ भाई मेरे वीडियोस रेगुलरली देखा कीजिए। अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देखेंगे तो आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस का आइडिया हो जाएगा। डिसीजन लेना आपका काम है, क्योंकि प्रॉफिट और लॉस दोनों आपका है। बट मैं यहाँ पे आंख बंद करके भाई ये बाई कर लो ये सेल कर दो ऐसी बातें नहीं करता हूँ। जो भी करता हूँ एज पर चार्ज करता हूँ। तो वीडियो पूरा देखते रहिए, पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलता है जो आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद करता है। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूं। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी ये है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी है कि मैं यहां पे हर महीने आप लोगों के लिए मंथली प्रीव्यू भी अपडेटेड कराता हूं। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, यहाँ पे भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करेंगे nalco के बारे में। nalco कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पर जरूर देखिए। अगर आपने वो वीडियो पहली बार देखा रहता तो डेफिनेटली आपने nalco में अपने प्रॉफिट ले लिया रहता और आज आप इसमें बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे रहते। nalco का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 27 जुलाई 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 75.90, सपोर्ट 1 was 60, support 270, support 380, resistance 180, resistance 290, resistance 300। nalco आज के डेट पे अट्ठाईस सितंबर सॉरी उनतीस सितंबर 2022 ये, क्योंकि एक्चुअली ये जो पोस्ट हो रहा है ये 29 को ही हो रहा है, इसके लिए ये मैंने 29 का आपको स्टार्टिंग में डेट रखा है और 28 का जो डेट है वो उसकी क्लोजिंग के हिसाब से रखा है, इसके लिए 28 यहाँ पे अपडेटेड है। 50 का पहला सपोर्ट, 60 का दूसरा सपोर्ट, 70 का तीसरा सपोर्ट, 80 का पहला रेजिस्टेंस, 90 का दूसरा रेजिस्टेंस और 100 का रेजिस्टेंस 3। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 83.80, पिछले बार ही आपको कहा था भाई 80 बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। और लोएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 66.95, तो 70 अभी इसका बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, यहाँ से गिरना नहीं चाहिए। और अगर गिरा तो ये देखो, मैं आपको पहले भी बताया 100 के नीचे जो शेयर्स है आपको कितनी क्वांटिटी लेना है कि आपको यहाँ पे पैनिक होने की तो बिल्कुल ज़रूरत ना पड़े। फिर बात करेंगे iex के बारे में। iex कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। iex का वीडियो मैं आपको रेगुलरली इसके लिए बोल रहा हूँ, अगर आप न्यूज़ चैनल्स देखते हैं, दूसरे वीडियोज़ देखते हैं, आपको आई एक्स पे बाइंग का रिकमेंडेशन मिला रहेगा। बट मेरे यहाँ पे अगर आप मेरे वीडियो निकाल के देख लीजिए पिछले तीन चार महीनों से, आप अगर देखेंगे वो सब रजिस्टेंस जोन पे थे और आप देखेंगे तो 52 वीक लो पे आई ई एक्स भी आ चुका है। आई एक्स का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 27 जुलाई 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 154.80, support one was 125, support two 150, support three 175, resistance one one two hundred, resistance two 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 five, resistance three two fifty. I X आज के डेट पे 28 सितंबर 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 140.55 है, support 100, support two 125, support three 150, but resistance one is also 150। तो 150 जो है बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, रेजिस्टेंस टू 175 और रेजिस्टेंस थ्री 200 पे। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 175.85 है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है वो 139.65 है। अभी तक ये सपोर्ट वन के तो नीचे नहीं है जो मैंने 125 का इसका सपोर्ट जोन आपको दिया था। आप बात करेंगे info edge. Info edge company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। इन्फो एज का अगर आपने वो पहला वीडियो देखा रहता, वहाँ पे मैंने आपको बाइंग का रिकमेंडेशन दिया था और आपको जो रेजिस्टेंस जोन है, मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, मैं ऐसा नहीं बोलता हूँ कि भाई 2000 का शेयर है तो 5000 का टारगेट होगा, आप इससे बाई कर लो। भाई मैं आपको एक ही चीज़ बताता हूँ, शॉर्ट टाइम ट्रेडर है, अपना रेजिस्टेंस जोन का ख्याल रखिए और रेजिस्टेंस जोन से नीचे आए तो बेचिए, सपोर्ट पे आने तक का वेट कीजिए। सिर्फ और सिर्फ ये एक प्रिंसिपल भी आप अगर यूज़ करेंगे 80% आपको बेनिफिट मिलने वाला है, यानी कि 10 में से 8 ट्रेड आप पॉजिटिव ले सकते हैं। इन्फो एज का जब मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 27 जुलाई 2022 को, तब इसकी क्लोजिंग हुई थी 3916.80, support one was 3250, support two 3500, support three 3750, resistance one 4000, resistance two 4250, resistance three 4500। Info Edge आज के रेट पर अगर आप देखेंगे 28 सितंबर 2022 इसकी जो क्लोजिंग हुई है 3879.25 है, support one 3250, support two 3500, support three 3750, resistance one 4000, resistance two 4250 और रेजिस्टेंस थ्री है 4500 पे। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 4624.90, सारे टारगेट अचीव। और इसका इस महीने का जो लोएस्ट अगर आप देखेंगे 3694 रुपी एटी पैसे, जो आपको सपोर्ट थ्री के नीचे था वहां तक ये शेयर आया है। आप बात करेंगे indoco remedies. Indoco remedies company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। इंडिगो रेमेडीज का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 27 जुलाई 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 380.65, support one was 300, support two 325, support three 350, resistance one was also 350, resistance two 375, resistance three 400। Indoco remedies आज के रेट पे 28 सितंबर 2022 इसकी जो क्लोजिंग हुई है 311.65 है, support one 250, support two 275, support three 300, Resistance one three twenty five, resistance two three fifty और रेजिस्टेंस थ्री है थ्री सेवेंटी फाइव। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे सारे टारगेट अचीव जो मैंने पिछले बार आपको दिया था फोर हंड्रेड का four hundred nine point eight zero और इसका इस महीने का जो लोएस्ट देखेंगे three hundred eight point five zero जो कि आ चुका है सपोर्ट वन के पास। मैं आपको जब से मैंने वीडियो बनाया एक चीज़ आप लोगों को हमेशा बोलता हूँ, भाई सपोर्ट रेजिस्टेंस का ख्याल रखो, सपोर्ट पे बाई कर रहे हो रेजिस्टेंस से नीचे आते ही सेल करना सीखो। दस में से आठ ट्रेड आप पॉजिटिव कर सकते हो। जिन लोगों ने बेसिक डिसिप्लिन मेंटेन किया शेयर मार्केट में वो डेफिनेटली प्रॉफिट कमाएंगे। जो लोग डिसिप्लिन तोड़ेंगे उनको प्रॉफिट होने का चांसेस कम हो जाता है, या फिर प्रॉफिट होगा तो आपको फिर वेट करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल कोई शेयर बहुत बढ़ गया है, प्रिंसिपल ये नहीं है कि भाई शेयर 52 वीक हाइस पे आप देख लो, मैं हर वीडियो में बोलता हूँ दस में से दो और बढ़ते चले जाएंगे, आठ आपको उसका रिवर्सल दे देंगे। तो अगर कोई शेयर बहुत बढ़ गया आप उसे बाई करेंगे तो आप फिर वेट कीजिए एक साल, दो साल, तीन साल, शायद तीन महीने में भी आपको वो वापस आ जाए, बट आपको वेट भी करना पड़ सकता है। तो आप रिस्क क्यों ले, बेसिक डिसिप्लिन का ख्याल रखिए, रेजिस्टेंस से नीचे आते ही सेल कीजिए, सपोर्ट पे आने तक का वेट कीजिए। इतने सारे शेयर्स हैं, ऐसा नहीं है कि दस या बीस कंपनी है उन्हीं बीस में आपको घुसना है, भाई इतनी सारी कंपनी है, सपोर्ट जोन ढूंढो और बाई करते रहो। आप देख लो मार्केट कितना भी गिरे, कितनी कंपनी है जो मार्केट कितना भी गिरता है वो बढ़ती रहती है, राइट। तो वही चीज़ का आपको ख्याल रखना है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ, सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस देकर उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पर फॉरवर्ड कीजिए जो लोग भी शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुँच सके। Thank you so much, have a nice day.